Hello guys, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक एंड आज हम बात करेंगे Lucknow university PhD admission 2021 पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी 2020-21 सेशन का ही लास्ट एडमिशन यहां पर पीएचडी के लिए हुआ है। उसके बाद 2021-22 सेशन का अभी होने वाला है। तो उसके लिए हाल ही में जो ऑर्डिनेंस है उसको रिलीज़ किया गया है और न्यू ऑर्डिनेंस में अब इस बार के एडमिशन के सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को अपडेट किया गया है, उस पर हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ उससे पहले हम आपको थोड़ी सी एक न्यूज़ दिखाएंगे जिसमें कि कब तक एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा उस पर अपडेट आपको मिल जाएगी, क्योंकि बहुत सारे लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि लखनऊ यूनिवर्सिटी में पीएचडी का अब एडमिशन का फॉर्म कब आएगा और बहुत सारी क्वेरीज इस पर आ रही हैं बराबर, तो हमें इस पर वीडियो बनाना थोड़ा ठीक लगा। तो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो एंड तक देखिएगा। एंड दोस्तों, अगर आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेना है तो हम बहुत ही टॉप यूनिवर्सिटीज़ के अच्छे खासे पीडीएफ कलेक्ट करके डीयू, बीएचयू एंड कुछ अदर यूनिवर्सिटी हैं उनके भी पीडीएफ्स हैं, लेना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहाँ से आप जाके बाई कर सकते हैं। बहुत ही छोटा सा एक्यूमुलेशन चार्ज पे करके आपको, जैसे ही आप पे करेंगे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे एक पेज पे, जो ड्राइव का पेज है वहाँ से आप अपने पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। अगर ऐसा नहीं होता है किसी तरह किसी वजह से और आपकी पेमेंट कट जाती है तो छोटा सा आप एक हमको मेल डाल दीजिएगा, हम आपको लिंक सेंड कर देंगे और आराम से आप इजीली अपने पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। और भी कोई दिक्कत आती है तो वहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल्स अवेलेबल है, आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा तो आसानी से आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो जैसा कि अमर उजाला का ये आज एक न्यूज़ था, इसमें दिया गया था आपके एडमिशन के बारे में, जो लखनऊ विश्वविद्यालय के शिक्षकों के साथ अब यहाँ पर बताया गया था कि अब यहाँ के जो कुलपति हैं वो भी पीएचडी करा सकेंगे। और हाल ही में पीएचडी का नया अध्यादेश 2020 पास किया गया है। इसमें अन्य संशोधन के साथ यह भी व्यवस्था कर दी गई है। इसका उद्देश्य यह है सिर्फ कि जो कुलपति पद पर आने वाले शिक्षक सिर्फ प्रशासनिक दायित्व तक ही न सिमट कर रह जाएं, वो भी अपना शैक्षणिक जो सत्र है उसमें योगदान जारी रखें, जो शैक्षणिक व्यवस्था है। विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से बीते दिनों पीएचडी का नया अध्यादेश राजभवन को भेजा गया था। वहां से हरी झंडी के बाद वर्तमान सत्र 2021-22 के लिए पीएचडी प्रवेश प्रक्रिया शुरू कर दी है। अध्यादेश के बिंदु संख्या 6.3 में कहा गया है कि निर्धारित योग्यता जो शैक्षणिक व शोध पूरी करने वाले कुलपति भी पीएचडी करा सकेंगे। इसमें आने वाले कुलपति के लिए पीएचडी कराने का रास्ता साफ हो गया है। हालांकि अभी इसकी विस्तृत दिशा निर्देश आनी बाकी है। इस बारे में कुलपति प्रोफेसर आलोक कुमार राय ने कहा कि कुलपति पद पर आने वाले लोग किसी न किसी शिक्षण संस्थान के अनुभवी शिक्षक होते हैं। ऐसे में वे सिर्फ एक प्रशासक ही बनकर न रह जाएं, इसलिए व्यवस्था की गई है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि कोई भी कुलपति तीन साल के लिए तैनात होता है, ऐसे पद पर आने के साथ ही अगर वो पीएचडी सुपरवाइजर बनते हैं तो तीन साल में पीएचडी करा सकते हैं। अगर इस दौरान पीएचडी नहीं पूरी होती है तो कार्यकाल पूरा होने के बाद को सुपरवाइजर की भूमिका निभा सकते हैं।
और चीज़ें हैं उसको भी आप देख सकते हैं। नए पीएचडी अध्यादेश के तहत दी व्यवस्था के अनुसार सत्र इक्कीस बाईस से कॉलेजों के शिक्षकों को भी पीएचडी कराने का अवसर दिया गया है। इसका मतलब सीधा सीधा ये होता है कि इस बार सीटें ज़्यादा निकल के आएंगी, क्योंकि अगर सुपरवाइजर ज़्यादा होते हैं तो जाहिर सी बात है सीटें पर्याप्त होती हैं। सुपरवाइजर की कमी की वजह से ही सीटों में कमी आती है। इसी क्रम में रजिस्ट्रार डॉक्टर विनोद कुमार सिंह ने कॉलेजों को पत्र भेजकर सात मई तक अर्ह शिक्षकों की सूची मांगी थी। देखिए, जो सूची मांगी थी, इसके बाद विश्वविद्यालय के संबंधित विभाग की ओर से इनकी जांच का रिपोर्ट विश्वविद्यालय प्रशासन को पंद्रह मई तक भेजी जानी थी। हालांकि कॉलेजों ने इसका समय बढ़ाने की मांग की है। जल्द ही पीएचडी प्रवेश आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी। तो देखिए, मई तो पूरा बीत चुका है, जून का महीना चल रहा है और अभी तक एप्लीकेशन से रिगार्डिंग कोई नोटिस नहीं आई है। लेकिन हमें लगता है कि अगले एक हफ्ते या दो हफ्ते में प्रक्रियाएं शुरू हो जाएंगी। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग अपनी तैयारी स्ट्रॉन्ग रखिए। और जो ऑर्डिनेंस है उसको हम एक बार आपको दिखा देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये अध्यादेश है ऑर्डिनेंस, और ये इस बार का ऑर्डिनेंस है। ठीक है, अध्यादेश पीएचडी अध्यादेश 2020 एवं संशोधित अध्यादेश 5 मई 2022 के अनुसार, ये 5 मई 2022 को रिलीज़ हुआ है और इसके अनुसार पीएचडी पाठ्यक्रम में प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ किए जाने हेतु अध्यादेश की प्रति संलग्न कर इस आशय से प्रेषित की जा सक रही है कि प्रवेश हेतु आर्य शिक्षकों एवं सीटों इत्यादि का विवरण इस अध्यादेश के नियमानुसार ही हो। ठीक है, अब इसमें जो है, इसमें सीधा कहा गया है कि पार्ट टाइम और फुल टाइम दो मोड में आपका पीएचडी का एडमिशन होगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इस ऑर्डिनेंस के अकॉर्डिंग पचपन परसेंट ही रखी गई है कि पचपन परसेंट आपका होना चाहिए और S C S T O B C वालों को पाँच परसेंट का छूट दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर पीएचडी प्रोग्राम आपका जो अलाउ होगा उसी सब्जेक्ट में होगा जिस सब्जेक्ट में आपने रेगुलर मोड से पीएचडी वो पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है किसी भी यूनिवर्सिटी से। ठीक है, the process of admission to the PhD program would be held once every year as per the notification. तो ये हर साल होता है, तो दो हज़ार इक्कीस बाईस का होगा, फिर उसके बाद दो हज़ार बाईस तेईस का होगा। अब यूनिवर्सिटी लेट चल रही है तो इस पर बहुत जल्दी जल्दी दोनों एडमिशन कराने चाहिए, हो सकता है ऐसा हो। यहाँ पर the university shall advertise admission notification on its website and through advertisement in at least two national newspaper. ठीक है, फुल टाइम पार्ट टाइम दोनों मोड में होगा। उसके बाद यहाँ पर फुल टाइम के बारे में बताया गया है। ड्यूरेशन इसमें थ्री टू सिक्स ईयर ही रखा गया है, अभी कुछ चेंजेस नहीं है इसमें। एंड यहाँ पर जो यहाँ पर कहा जा रहा है कि appearing in the research entrance test R E T as well as in the interview shall be mandatory for all candidate. सभी के लिए R E T and interview mandatory है। जो कैंडिडेट जे आर एफ क्वालिफाइड हैं, जे आर एफ एंड नेट, यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो कैंडिडेट जे आर एफ या एंड और नेट SLET, GATE are also required to appear in RET and secure stipulated minimum qualifying marks. However, JRF qualified candidates shall be eligible to avail their fellowship from the date of payment of admission first fees. ठीक है, यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो भी कैंडिडेट JRF और नेट सेट गेट क्वालिफाई हैं are also required to appear in RET, मतलब इनको भी RET देना होगा, रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट, कोई एग्जेम्प्ट नहीं हो रहा है यहाँ पे। ठीक है, और कौन एग्जेम्प्ट होगा वो देख लीजिए। In case of a foreign national whether self financing of scholarship holder who is admitted through the embassy, high commission of his her country or admitted under MOU with the foreign institutions shall be exempted from RET and interview viva. इस दोनों से एग्जेम्प्ट होंगे, डायरेक्ट एडमिशन होगा। अब प्रोसीजर ऑफ एडमिशन क्या है तो ये देख सकते हैं। Final selection of candidate for PhD program shall be based on 70% weightage to research entrance test and 30% weightage जो होगा to performance in the interview and जो वाइवा होगा, including weightage to JRF, NET, UP SLET, ये सब भी इसी में आपको मिलेगा वेटेज। तो वही जो 10-5 नंबर मिलता है वही मिलेगा। The paper of RET shall be consist पचास percent of research methodology and पचास परसेंट ऑफ सब्जेक्ट। ठीक है, और इसके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जो हमने प्रोवाइड किया है वो काफ़ी मदद करेगा आपका, तो आप उसको जरूर ले लें। A candidate seeking admission to the PhD program shall be required to have secured at least 50% marks in RET. There will be pass 5% relaxation in marks of OBC, SC, ST candidate. ठीक है, जो यहाँ पर आपका जो टोटल फाइनल मेरिट बनेगी वो कैसे बनेगी, तो आपका टोटल मार्क्स जुड़ेगा। वो टोटल मार्क्स किस प्रकार से होगा, तो टोटल मार्क्स आपका पहला तो RET का रहेगा, फिर उसमें प्लस होगा एकेडमिक इंडेक्स जो होगा आपका, एंड उसमें प्लस होगा इंटरव्यू का, एंड आपका जो वेट वेटेज होगा JRF नेट स्टेटस का, उसको भी इसी में ऐड किया जाएगा। फिर आपका इस तरह से टोटल मार्क्स बनेगा। पार्ट टाइम PhD प्रोग्राम के लिए आप देख सकते हैं, तो पार्ट टाइम PhD प्रोग्राम का क्या होगा, इसका ड्यूरेशन जो है 4 ईयर एंड मैक्सिमम 8 ईयर है, मतलब 4 टू 8 है। और इसका प्रोसीजर क्या है, तो इसमें जो सिलेक्शन होता है कैंडिडेट का पार्ट टाइम में based on a separate test, इसका एक सेपरेट टेस्ट होता है। 70% वेटेज जो होता है वो दिया जाता है राइट अप का, मतलब एक आपको राइट अप सबमिट करना होता है 1000 वर्ड तक का, ठीक है, इसका 70% वेटेज होता है एंड 30% वेटेज जाता है आपके वर्क एक्सपीरियंस पे, academic index and performance of interview पे, ठीक है। इसमें भी इंटरव्यू और आपका यहाँ पर जो है वो वर्क एक्सपीरियंस मांगा जाता है, ठीक है, जहाँ पे आप काम वाम कर रहे होंगे तभी तो आप पार्ट टाइम करेंगे। और यहाँ पे एनओसी वगैरह आपको सबमिट करनी होती है ऑलरेडी, ठीक है। तो इस ऑर्डिनेंस में बहुत सारी चीज़ें और हैं, लेकिन जो काम की चीज़ें आपके लिए बहुत ज़रूरी है, जो एंट्रेंस तक की काम की है, वो हमने आपको बताई, ठीक है। और बाकी चीज़ें जब फॉर्म आता है तो तुरंत क्लियर हो जाती हैं, ठीक है।
तो कहने का मतलब अभी आपको एंट्रेंस तक के लिए जितनी चीज़ें हमने बताई ये ज़रूरी हैं। बाकी उसके बाद जब आपका एंट्रेंस हो जाता है, आपका एडमिशन हो जाता है, तो उसके बाद की जो चीज़ें हैं वो भी ऑर्डिनेंस में दी गई हैं, तो उसको अभी जानने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे ही फॉर्म आता है आप हमारे साथ बने रहिए, आपको फटाफट अपडेट मिलेगी। हमारी निगाह हमेशा साइट पर होती है, कभी भी कोई भी नोटिस आती है तो वो आपको सबसे पहले हम अवेलेबल कराएंगे। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।